Hello everyone, welcome back to my channel recipes hub. ये जो फुली हुई और खस्ता जो कचौरी देख रहे हैं, इसे बनाया है हमने बहुत ही आसान तरीके से। इसे बनाने के लिए ना तो मैदा, ना आटा, ना सूजी, ना चावल का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ हमने इस्तेमाल किया है पोहे का, और सिर्फ पोहे से इस कचौरी को बनाया गया है। और इसके अंदर की जो स्टफिंग है ना, आलू की बहुत ही चटपटी सी तैयार होती है और बहुत ही क्रिस्पी बनता है नाश्ता, काफ़ी हेल्दी है। तो चलिए बनाते हैं इसे बिल्कुल नए तरीके से इस कचौरी को। तो यहाँ पर हमने लिया है दो कप पोहा, और ये मोटा वाला पोहा लेना है, यहाँ पर पतले पोहे का इस्तेमाल नहीं करना है। और इसे अच्छी तरह से हम वॉश कर लेंगे। दो बार वॉश कर लेते हैं तो पोहा बहुत अच्छी तरह से क्लीन हो जाता है, क्योंकि काफ़ी इस पर धूल गंदगी रहती है। तो अब क्या करेंगे ना, इसका सारा पानी हमने निकाल दिया है धोने के बाद, और ढक कर दस मिनट के लिए रखेंगे ताकि ये सोख हो जाए। अब हम आलू का मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पैन में दो चम्मच तेल डाल दिए और इसमें हम डालेंगे अदरक एक छोटा चम्मच, इसको मैंने बारीक कद्दूकस कर लिया है, और दो हरी मिर्ची को बारीक काट लिया। हल्का सा भूनेंगे इसमें, और जब इसको हल्का सा हम भून लेंगे ना, जो अदरक का कच्चापन निकल जाएगा, तब इसमें हम हरा मटर डालेंगे। और ये फ्रोज़न हरा मटर है, जब ताज़े हरे मटर हों तो आप इसे बॉईल करके डाल लें, और मटर नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब हल्का सा फ्राई हो गया है तो इसमें हम एक छोटा सा प्याज बारीक काट कर डालेंगे। प्याज को हमें भूनना नहीं है, बस कुछ सेकंड के लिए, यानी तीन से चार सेकंड हल्का सा भून लीजिए। फिर इसमें मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर, जैसा तीखा खाना पसंद करें वैसा डालें, और गरम मसाला आप ज़रूर से इसमें डालें थोड़ा। अब इसमें मैं थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास हैं तो डालें, तो स्किप कर सकते हैं। चिली फ्लेक्स डालने से इसमें काफ़ी स्पाइसी लुक आता है, बस मैंने इसलिए डाला है। और धीमी आंच पे आप थोड़ा सा इसे भून लेंगे मसालों को। उसके बाद दो मीडियम साइज़ के आलू हैं जिसको मैंने कद्दूकस करके इसमें मिलाया है, और अब इसे मसालों के साथ भी हम भून लेंगे। मैं इसे मसल नहीं रही हूँ क्योंकि आलू है ना, इसको थोड़े से छोटे छोटे टुकड़े में ही रहे तो काफ़ी अच्छा लगता है, ग्रीन सा, बहुत मैश नहीं करना है इसे। फिर इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, और चटपटा बनाने के लिए इसमें या तो आप चाट मसाला डालें या आमचूर पाउडर डालें थोड़ा सा। मसालों को अच्छी तरह से मिला लेंगे, और आप चाहें तो यहाँ पे आप टेस्ट कर सकते हैं, नमक, खट्टापन, तीखापन, वैसा आप मसाले फिर से ऐड कर सकते हैं जैसी ज़रूरत हो आपको। अब गैस को मैंने बंद कर दिया है, मसाले हमारे बिल्कुल तैयार हैं। और अब मैं इसमें मिलाने वाली हूँ थोड़े से प्रोसेस्ड चीज़ या मोज़रेला चीज़ है आपके पास, उसे मिला सकते हैं कद्दूकस करके। वैसे ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको मिलाना ही है, आप इसके बिना भी बहुत ही टेस्टी pohe ki kachori बना सकते हैं। अब मैंने एक अलग से बर्तन में शिफ्ट कर लिया है ताकि ये ठंडी हो जाए, क्योंकि हमारा जो डो है तैयार है, बहुत ही कम मेहनत में और फटाफट ये बनने वाला चीज़ है।
और अभी पोहा हमारा बिल्कुल सोख हो गया, एकदम सॉफ्ट हो गया है जब तक हमने मसाला बनाया है। ये देखिए हाथ में बिल्कुल मैश हो गया। अब क्या करेंगे, इसको थोड़ा मसल मसल के मिलाना है, डो जैसा तैयार करना है। तो इसमें हमने अभी कुछ डाला नहीं है, तो नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और कुछ भी नहीं डालना है। और अब इसे हम मसलना स्टार्ट करेंगे। और ये जो पोहा है ना, ये बिल्कुल एक डो जैसा तैयार हो जाता है, हाथ में नहीं चिपकता है, बनाने में काफ़ी आसान होता है। और जब इसको आप फ्राई करेंगे, चाहे डीप फ्राई करें या शैलो फ्राई करें, ये तेल तो बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। आप इसको एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा, मुझे यकीन आपको बहुत पसंद आने वाला है। अभी ना ये थोड़ा सा सूखा था तो मैंने हल्का सा पानी इस पर स्प्रिंकल करके फिर से इसको डो को गूँथना स्टार्ट कर दिया है। यानी इसका जो डो रखना है ना, थोड़ा सॉफ्ट ही रखेंगे, बहुत हार्ड रखेंगे तो इसकी रोटियां बनाते वक्त फटेगी। तो मसल मसल बिल्कुल डो जैसा तैयार कर लेना है, हल्का सा सॉफ्ट। और छोटी छोटी लोइयाँ बनाएंगे तो ये देखिए जितनी बड़ी बनानी है आपको उस तरह से लोइयाँ ले लीजिए और इसे चिकना करके यहाँ पे आप देख रहे हैं मैं जब इसकी पूरियाँ बना रही हूँ तो इसमें तेल वगैरह मैंने कुछ भी नहीं लगाया है। पोहे की इतनी अच्छी क्वालिटी है ना कि बिल्कुल इसे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, एकदम से पोहे से बिना तेल वगैरह लगाए आप इसे बनाइए। और हल्का सा मोटा इसे बेलना है, बहुत पतला नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, नहीं तो टेस्ट नहीं आएगा मसालों का। तो दोनों पूरियाँ हमने एक बराबर बना ली हैं। अब एक पूरी पे एक चम्मच आलू का मसाला रखेंगे और अब इस तरह से बीच में एकदम बिल्कुल सेंटर में लगा लेना है और चारों तरफ पानी लगा लीजिए ताकि हमें दूसरी पूरी को इस पर चिपकाएं तो अच्छी तरह से चिपक जाए। क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है कि पोहे को ये दोनों पूरियों को चिपकाना थोड़ा सा आ, मुश्किल होता है, तो इसलिए इस चीज़ का आप ध्यान रखें। और इस तरह से देखिए चारों तरफ से हम दबा लेंगे। और अब एक कोई कटोरी या कुकी कटर लीजिए और काट लेंगे हम। ये देखिए कितना सुंदर सा तैयार हुआ ये। और अब ये किनारे देख रहे हैं ना, चिपका नहीं है कि हमने इतना कोशिश करने के बाद भी। तो लास्ट में इस तरह से हाथों से आप थोड़ा दबा दें तो ये चिपक जाएगा। थोड़ा सा टाइट दबाएंगे और ये तैयार हो गया। तो इसी तरह से सारी कचौरियों को बना के रख लीजिए। और इसके बाद फ्राई करने के लिए मैंने थोड़े से तेल रखे हैं और इसमें हम फ्राई कर लेंगे दोनों तरफ से ब्राउन। और इन्हें ना हाई से मीडियम फ्लेम पर फ्राई करें और ब्राउन, हल्का ब्राउन कलर आ जाए तब तक फ्राई करें। बहुत ज़्यादा इसे डार्क ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो जो पोहा है जलने लगेगा, हमें पता भी नहीं चलता है कलर के चक्कर में। फिर ये क्या होगा ना कि टेस्ट इसका थोड़ा सा अलग हो जाता है, तो इसलिए हल्का ब्राउन ही रखेंगे इसे। और देखिए मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं। मैं सच में बताती हूँ कि इसने बहुत ही कम तेल एब्जॉर्ब किया है। और ये देखिए काफ़ी क्रिस्पी बना है और अच्छी तरह से फूला हुआ है। अब मैं आपको इस तरह से दिखा स्क्रैच करके दिखा रही हूँ कितना ये साउंड कर रहा है, बिल्कुल खस्ता बना है।
और इसे बनाने के लिए ना ही आपको आटा गूँथना है, ना मोयन लगाना है। ये एक हेल्दी सा ब्रेकफास्ट है या स्नैक्स बनाइए और इन्जॉय करिए। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है इसे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। Thank you, bye bye.